दुनिया की हलचल पर पैनी नजर, पड़ताल दुनिया भर की। देखिए, जुड़िए ताकि मिले सही नजरिया, जानने और खोजने का, समझने का कि क्या चल रहा है आसपास और सात समंदर पार। आखिर हम हैं ग्लोबल सिटीजन। पड़ताल दुनिया भर की में आप सबका स्वागत है। इस समय दुनिया और भारत एक साथ एक मोर्चे पे खड़ा हुआ है, वह है पेगासस खुलासा। वहां पर भारत का नाम है, लेकिन साथ-साथ पूरी दुनिया के मानचित्र पर पचास हजार से अधिक फोन टैप हुए हैं। 45 से 50 देशों में ये नंबर हैं और 10 देशों में तो इसकी पूरी की पूरी शिरकत है। जो जासूसी हुई है अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर, उसका अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में, डिप्लोमेसी में, पूरी की पूरी दुनिया को देखने, समझने, खुफिया एजेंसीज किस तरह से काम कर रही हैं और क्यों कर रही हैं, किसके इशारे पे कर रही हैं, यह सब जानने के लिए हम बात करेंगे NewsClick के प्रधान संपादक प्रबीर पुरकायस्थ से। प्रबीर, हमें बताइए कि दुनिया भर में जो जासूसी का ये पूरा ताना बाना चल रहा है इतने बड़े पैमाने पर, अभी जो हमारे पास आंकड़ा आया है 2017 से 2019 का है, और इसी में इतना इसका जो जाल फैला हुआ है, तमाम देश इसमें शामिल हैं, 10 देश, उनके जो शीर्ष लोग हैं, सरकारें हैं, वे शामिल हैं। 45 से 50 देश कहा जा रहा है कि वहाँ पर फ़ोन टैप हुए। तो इतना बड़ा जो तंत्र खड़ा हुआ है, इसराइल की जो पूरा का पूरा एनएसओ का डाटा हमारे सामने आया है, जिसको लेकर भी हंगामा चल रहा है, कुछ देशों ने जांच की भी बात की है, फ्रांस ने कहा है कि वो इस पे जांच करेंगे। इतने बड़े पैमाने पे जासूसी, वो भी इतने देश उसमें शामिल और वो ले रहे हैं, ये सब अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे क्यों करने की ज़रूरत पड़ रही है और कौन है इनके पीछे?
इसमें दो अलग अलग सवाल जुड़े हुए हैं। कि पहली बात तो पचास हज़ार फ़ोन टारगेट्स, पॉसिबल टारगेट्स थे, इसमें से कितने टैप हुए ये दो सिविल सोसाइटी ऑर्गेनाइजेशन जो कहते हैं और सत्रह मीडिया ऑर्गेनाइजेशंस मिल के जो किया है, उनका संभव, उनके लिए संभव नहीं है कि पचास हज़ार का छानबीन करें, क्योंकि फ़ोन नंबर से इंसान को ढूंढना है, उससे पता करना है, उनके फ़ोन लेकर देखना है क्या सचमुच उनके फ़ोन टैप्ड हुए थे, इसमें पेगासस की इन्फेक्शंस है या नहीं है। तो पहली बात तो है पचास हज़ार एक सिर्फ नंबर है, कितने फ़ोन टैप हुए हैं हमें नहीं मालूम, हो सकता है ज़्यादा हो, क्योंकि ये हम क्यों मान के चले कि यही पूरी लिस्ट है, ये भी तो दूसरी बात है। और एक बात जो आपको इसमें समझना चाहिए कि देखिए, खुफिया एजेंसीज के बारे में हम पहले से जानते हैं, N S N S A national security agency America की, ये पूरे दुनिया को उसकी फाइव आइज अलायंस जो है उनके मित्र देशों के साथ मिलके वो सब फ़ोन बहुत सारे लोगों को टैप कर चुके हैं, फ़ोन, कंप्यूटर, टैप कर चुके हैं। और उस वक्त आपको याद होगा एंजेला मार्केल की, उनके एलाई है जर्मन चांसलर, उनकी फ़ोन भी टैप किया था। तो ये अनोखी बात नहीं है, ये अनोखी बात यह है कि ये पहली बार खुफिया एजेंसी नहीं देश की, एक प्राइवेट कंपनी ये ऐसी चीज़ें करीब 45 मुल्कों को या 50 मुल्कों को बेच रहा है। और स्नोडेन एक बहुत प्रोफेटिक सा उसने चीज़ बताई है कि इसको अगर रोका नहीं गया तो अभी तो पचास हज़ार की बात चल रही है, चंद दिनों में 50 मिलियन हो जाएगी। तो ये जो चीज़ है कि प्राइवेट इस, इस तरह की प्राइवेट अगर इस तरह की सेल ऑफ टूल्स होता है, इस तरह के टूल्स अगर आम बाज़ार में बिक्री होता है, तो देखिए हिंदुस्तान में तो हमारे यहाँ करीब आठ या दस एजेंसीज है जिनके पास पावर्स है टैप करने की।
एजेंसी। हम्म।
इस तरह की सिर्फ 200 देश की बात नहीं है, उनकी कितने एजेंसीज लेके हज़ारों के तौर पे ऐसे टूल्स की इस्तेमाल करने की ख्वाहिश रखेगी। तो ये एक देश दुनिया के लिए एक बहुत बड़ा खतरा पैदा हो रहा है, जिसमें आप और हम हम सिर्फ नहीं, हम तो टारगेट वैसे भी माने जा सकते, आम जनता भी इस पर कभी भी टारगेट बन।
प्रबीर, ये बताइए कि सारे देश तकरीबन जो देश जिन लोगों ने लिया, जिन लोगों के नाम आए हैं, दस देश जो गए थे एनएसओ के पास, मतलब क्योंकि एनएसओ का कहना है कि हम सिर्फ सरकारों को बेचते हैं, हम निजी लोगों को नहीं बेचते, ये जो खुफिया जांच करने वाला सॉफ्टवेयर है वो। सब सरकारें अपने अपने ढंग से फ़ोन टैप करती रही हैं, जासूसी करती रही हैं, फिर उनको एनएसओ के पास जाने की अपने ही देश के नागरिकों के लिए या दूसरे देश में जो लोग बसे हैं जहाँ पे वेस्टेड इंटरेस्ट हैं, क्या ज़रूरत पड़ी इसमें और उस जांच में या उस खुफिया प्रणाली में क्या अंतर है?
देखिए यहाँ पर जो कहते हैं इंटरसेप्शन करते हैं, मतलब आप और हम मान लीजिए फ़ोन से बात कर रहे हैं, तो हम हमारा जो वॉइस है, कनेक्शन जो है वो एक्सचेंज के ज़रिए होता है। आजकल कंप्यूटराइज्ड है, पर ये कहा गया है सरकार के तौर पे अगर आपको लाइसेंस चाहिए तो आपको अलाउ करना पड़ेगा। कोई भी फ़ोन नंबर अगर आप हमको देंगे, हम आपको देंगे, तो उस पर टैप करके रियल टाइम में हम सुन सकते हैं या तो उसको डाउनलोड, उसको रिकॉर्ड कर सकते हैं। इसका प्रबंध आपको करना पड़ेगा। और ये सब लाइसेंस क्योंकि इसका पार्ट है तो सब कंपनियों ने इसको ये दिया है। इंटरसेप्शन हुआ। यहाँ पर इंटरसेप्शन की बात नहीं है, यहाँ पर है कि आपका फ़ोन में एक ऐसी सॉफ्टवेयर वो डालेंगे आपकी इजाज़त के बिना, आपके जानकारी के बिना। पहले हो सकता था आपको एक गलती करना पड़ा कि आपके पास कोई मैसेज आया, कोई लिंक आया, आपने क्लिक किया, तब ये इन्फेक्शन आपके फ़ोन में आएगी।
अब जो है एनएसओ को जो सॉफ्टवेयर है, इसमें इन्फेक्शन बिना आपको कोई चीज़ किए, जिसको कहते हैं ज़ीरो क्लिक एक्सप्लॉइट्स कहते हैं, बिना आपको कुछ किए, कोई भी चीज़ बिना क्लिक किए, आपका फ़ोन में अगर एसएमएस आ गया तो वो सॉफ्टवेयर उसके साथ आएगा, फ़ोन को इन्फेक्ट करेगा, डाउनलोड करेगा और चीज़ों को, और उस मैसेज को डिलीट कर देगा। कोई ट्रेस नहीं रखेगा कि ऐसे कोई मैसेज आया था जिसके ज़रिए आपका फ़ोन इन्फेक्ट हुआ है। पहले मिस्ड कॉल याद होगा, व्हाट्सएप मिस्ड कॉल की बात चर्चा हुई थी दो साल पहले।
जी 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 हाँ मिस कॉल था।
अब व्हाट्सएप मिस्ड कॉल भी नहीं, बहुत सारे ऐसे चीज़ों की वो इस्तेमाल कर रहे हैं जो कि ऐप्स हैं आपके फ़ोन पे जो ऑटोमेटिकली कुछ ना कुछ अपडेट या डेटा लेते हैं, तो उसके ज़रिए उसका वो इन्फेक्शन वो कर रहे हैं। तो इंटरसेप्शन और इसमें फ़र्क ये है कि इंटरसेप्शन एक जायज़ ये चीज़ आप कर रहे हैं, बातचीत कर रहे हैं। कानून है कि अगर इन कोई एजेंसी उसमें एक ऑर्डर ले, ऑर्डर मामूली है क्योंकि सभी सरकार की जितने भी सरकार आई है सब दस्तखत करते हैं, यहाँ की हो, अमेरिका के हो, इंग्लैंड के हो, किसी भी सरकार हो, तो सरकारी बाबू तो उस पर दस्तखत करेगा ही, चाहे किसी भी कुर्सी पे बैठा हो। पर कम से कम एक पॉलिसी तो है कि कैसे एक चीज़ हो सकता है। यहाँ पर कुछ नहीं है। आप एक इन्फेक्शन भेजेंगे जिससे आपका फ़ोन सिर्फ ये नहीं कि उस पर आप जो कोई भी चीज़ सुन सकते हैं, उसका माइक्रोफोन कभी भी ऑन कर सकते हैं, उसका वीडियो ऑन कर सकते हैं, फ़ोटो ले सकते हैं आपकी, मतलब आपके पॉकेट में एक खुफिया, एक स्पाई आपके पॉकेट में रहेगा जो आपको मॉनिटर करेगा और उसका लोकेशन से, उसका वॉइस से आप क्या कॉन्वर्सेशन हो रहा है उससे आप फॉलो कर सकते हैं।
वीडियो ऑन कर सकते हैं।
और इसका खुलासा अभी जो हुआ है कर्नाटका का जो आ, सरकार गिराई गई है, अब सोचिए अगर पॉकेट में ऐसे स्पाई होता तो किसी को फॉलो करने की भी ज़रूरत नहीं था, उसकी कॉन्वर्सेशन क्या हो रहा है वो भी बैठ के कहीं भी दूर बैठ के आप उसको आपको मिल जाता।
सरकार गिरी।
तो ये जो चीज़ें हैं एक इसीलिए मैं समझता हूँ एक गैर कानूनी है। मैं लॉयर तो नहीं हूँ तो इसीलिए मैं कानून पे इतना ज़्यादा बता नहीं सकता। मुझे लगता है कि इंटरसेप्शन की जो लीगल प्रोसीजर्स है इसमें इन्फेक्ट करके फ़ोन को एक जासूस बना देना ये इसमें नहीं आ सकता। सिर्फ जो इन्फॉर्मेशन फ़ोन में है या फ़ोन से कहीं जा रहा है उसको आप कुछ कर सकते हैं, पर उसमें इस तरह का चीज़ें डालना जो फ़ोन के पर्पस नहीं है, आई वुड कॉल दैट, जिसको कहते हैं इसको हैकिंग करके और कुछ बना देने की जो प्रक्रिया है ये गैर कानूनी।
जी। हाँ, क्योंकि इसका इस्तेमाल अलग-अलग ढंग से भी हमने देखा, पत्रकार भी निशाने पर हैं। हम सिर्फ पत्रकारों के फ़ोन टैप ही नहीं, खशोगजी का मामला हमने देखा जिसमें उनका फ़ोन टैप होना, उनकी जो मंगेतर है उनका टैप होना, सारे लोगों का।
जो सऊदी अरेबिया के डिसिडेंट थे, अमेरिका में वाशिंगटन पोस्ट का कॉरेस्पॉन्डेंट थे, और टर्की में उनकी इस्तांबुल कॉन्सुलेट में उनकी हत्या की गई थी।
और सऊदी जी हाँ, वह पोस्ट के लिए लिखते थे, हाँ, उनकी हत्या की गई। तो उसके बाद जो अब पूरा का पूरा मामला सामने, मतलब इसके बाद आया कि उनकी मंगेतर ने भी बयान दिया कि किस तरह से उनके फ़ोन में भी आ, सारी घुसपैठ की गई थी, सब कुछ सुना जा रहा था। इसी तरह से एक दो मामले और आए हैं जिन पर आगे हम बात करेंगे कि मैक्सिकन पत्रकार की भी मौत की वो लोकेट किया, कार वॉश कर रहे थे, वहाँ पर कैसे पहुँचे। तो ये तमाम चीज़ें बता रही हैं कि इसका इस्तेमाल बिल्कुल दूसरे ढंग से भी हुआ। इसमें जो एक चीज़ बहुत चौंकाने वाली मेरे लिए रही कि जो पचास हज़ार नंबर, क्योंकि फॉरबिडन स्टोरीज़ और एमनेस्टी इंटरनेशनल के ज़रिए जो हमें नंबर मिले हैं कि मोरक्को में पंद्रह हज़ार नंबर, तो मोरक्को में पंद्रह हज़ार नंबर इस सूची में होना, इतने बड़े पैमाने पर वहाँ के नंबरों की जासूसी होना, उससे जानकारी निकालना, तो ये क्यों हो रहा था, आपको क्या लगता है?
ट्राई कॉन्टिनेंटल के एक डॉसियर है अफ्रीका पर, उसको अगर पढ़ेंगे तब आप जानकारी पाएंगे कि मोरक्को अमेरिका का NATO अलायंस का एक बहुत बड़ा पिट्ठू कह सकते हैं अमेरिका अफ्रीका में है, जो वहाँ पर अफ्रीका के जो ऑपरेशंस हो रहे हैं इस वक्त अमेरिका के, उसमें वो शामिल है। क्यों? मोरक्को फ्रेंच फ्रांस के साथ भी उनके संबंध अच्छे हैं, वो पुराने फ्रेंच कॉलोनी रह चुके हैं। तो ये जो मोरक्को है तो इसकी एक अहमियत नॉर्थ अफ्रीका में है, जिसको Middle East North Africa region कहते हैं, उसमें है, और उसका एक बहुत बड़ा भूमिका NATO की और ख़ास तौर से अमेरिका फ्रांस फोर्सेस की अफ्रीका में क्या रवैया होगा, क्या कर रहे हैं, उसके उनके एक बहुत गहरे संबंध है। तो राजा है तो वहाँ पर काफ़ी ऐसे फोर्सेस है जो चाहते हैं कि
और उनका उनका राजे का भी फ़ोन टैप है।
हाँ, वो मैं आ रहा हूँ उस पर। तो बादशाह है वहाँ के, तो बादशाही तो आज के ज़माने में थोड़ा मुश्किल है। मोरक्को है, सऊदी अरेबिया है, यूनाइटेड अरब एमिरेट्स है, कतर है, ऐसे कुछ राजाएं हैं। पर मोरक्को में उनका तख्ता थोड़ा सा हिलता हुआ का बीच बीच में आता है, क्योंकि वहाँ पर एक पुराना एक रेजिस्टेंस है, जनवादी ताकतें हैं जो इस तरह के राजा राजवाड़े नहीं चाहते हैं। वो मिडल ईस्ट की पेट्रो मोनार्कीज नहीं है, मोरक्को बड़ा देश है उससे, तो इसीलिए उनको बहुत शक है सब पे कि कोई भी कुछ जनमत कहीं भी कुछ बदल हो जाता है तो उनको लगता है जासूसी करना चाहिए। देखिए, पुराने राजवाड़ों को भी नहीं था ना, तो एक तो ये है। पर इस पर ख़तरनाक बात जो आपने कहा है कि राजा का भी नाम उसमें है, क्यों? क्योंकि कुछ खुफिया एजेंसीज जो राजा कंट्रोल करता है वो भी सोच रहा है कि ये बोल क्या रहा है, हमारे खिलाफ तो कुछ नहीं कर रहा है, तो वो भी एक संदेह हो सकता है रहा हो उनमें। और मोनार्को जो राजा है उसने फ्रांस के प्रेसिडेंट का फ़ोन भी टैप किया। क्यों? इन लोग हमेशा शक होता है, हमको किस निगाह से देखते हैं। तो ये जो चीज़ें हैं,
मतलब ये जानना कि फाइनली वो क्या कर रहे हैं, हमारे खिलाफ साजिश तो नहीं कर रहे वो हमारे, और आ, फ्रांस ने इस पे जांच बैठाने की भी बात की है, इसकी जांच करने के लिए,
इसी बात उनको धक्का बहुत पहुंचा कि मोरक्को जैसा देश हमारे प्रेसिडेंट का फ़ोन टैप कर रहा है, हम उसका फ़ोन टैप करें तो ठीक है, ये हमारा फ़ोन टैप कर रहे हैं, ये कैसे हो सकता है? तो ये तो चीज़ें हैं, पर इस पर कोई दो राय नहीं है कि ये चीज़ इन लोगों पे हाथ में आया है जो कि पहले चंद मुल्कों के हाथ में था, कि जैसे कहा कि फाइव आइज, NATO के एक दो देशों की, रूस और चीन के हो सकता है उनकी भी इसमें कैपेबिलिटीज़ हो खुफिया करने की, पर ये सिर्फ राष्ट्रीय एजेंसीज के पास ही था।
हम्म, क्योंकि जैसे इसमें जो
अब जो है ये इस प्राइवेट कंपनी के ज़रिए, जो इसराइल के सब सरकार के बहुत उनके गहरा संबंध है जिसके साथ, तो उसके ज़रिए 45-50 देशों में पहुंच जाना एक बहुत ही अनस्टेबल सिचुएशन पैदा कर रहा है, क्योंकि एक दूसरे देशों पर भी ये खुफिया टैपिंग कर रहे हैं।
एक दे, एक देश दूसरे देश पे, जैसे एक राजा दूसरे देश के प्रेसिडेंट या प्राइम मिनिस्टर पे करे। लेकिन ये बताइए कि इस पूरे परिदृश्य में इजराइल सबसे बड़ा खिलाड़ी हुआ, कि ये बड़ा अभूतपूर्व है कि एक तरफ महाशक्तियां हैं, अमेरिका है, अमेरिका में जो जासूसी करते रहे हैं, कराते रहे हैं, इसके ऐतिहासिक दस्तावेज़ हमारे पास हैं, कई लोग जेल में हैं, स्नोडन बाहर से बता ही रहे हैं कि किस तरह से निगरानी करता था, खुफिया जीच करता था। लेकिन जो इजराइल है और उससे उसकी जो ये कंपनी है, और जो कंपनी आधिकारिक तौर पे कहती है, और ये सब जब खुलासा हुआ उसके बाद भी उसने इस बात को दोहराया कि वो सिर्फ सरकारों को बेचती है, तो उससे तो ऐसा लगता है कि ये एक अलग पावर सेंटर के तौर पर इमर्ज किया, जहाँ पे देश भी गए। मतलब सवाल ये भी नहीं है यहाँ पे, तो ये भी है ना कि देशों ने अप्रोच किया इस कंपनी को कि भाई आप हमारे नंबर, हमें डैशबोर्ड दे दीजिए और हम अपने नंबर फीड करेंगे, आप कीमत वसूलिए। तो ये जो इजराइल एक उभर रहा है तकनीक में, क्योंकि अभी तक हम देख रहे थे हथियारों में, दूसरे ढंग के हथियारों की बिक्री खरीद हमारे इलाके में भारत सहित वो करता रहा, लेकिन ये जो चीज़ है, ये पहलू कैसे आया?
ये पहलू कैसे आया? देखिए, इसराइल का दोहरा एक भूमिका रहा है अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे। एक तो है अपना चीज़ें बेचना, एक तो ये रहा है। दूसरी बात है कि ये अमेरिका के लिए एक आउटलेट है, बहुत सारी चीज़ ऐसा कर, करना जो उनके लिए कानूनी तौर पर उनके लिए संभव नहीं है, क्योंकि औपचारिक तौर तौर पे तो डेमोक्रेसी है, उनको कांग्रेस में जाना पड़ता है, तो कुछ चीज़ें ऐसे वो बेच नहीं सकते थे, जैसे हिंदुस्तान को तो इसराइल के ज़रिए बेचे। तो ये चीज़ें बहुत पुरानी है। यहाँ पर और एक चीज़ है जो लोगों को मालूम नहीं है कि इसराइल अमेरिका के लिए जासूसी उन लोगों पे करता है जो अमेरिका कानूनन नहीं कर सकते, जैसे अमेरिकन लोग, ठीक है ना, घर के लोग हैं, उस पर एनएसए उनकी जासूसी कर तो कर सकते हैं पर सीआईए नहीं कर सकता। कुछ चीज़ें उनके ऊपर बंदिश है, एनएसए के ऊपर भी ये चीज़ें नहीं कर सकता। तो वहाँ पर वो इसराइल के इस्तेमाल करते थे, सीजीएचक्यू जो है ब्रिटिश एजेंसी उसकी भी इस्तेमाल करते। आप हमारे देश का जासूसी करो, हम आपके देश को जासूस लोगों को जा पर जासूसी करें, हाँ सहयोग चलता है।
ये परस्पर सहयोग चलता था।
इसराइल का एक ख़ास भूमिका ये रहा है कि जो चीज़ें अमेरिका नहीं कर सकता था वेस्ट एशिया में, क्योंकि वो सऊदी अरेबिया भी उसके साथ संबंध रखना है, यूनाइटेड अरब एमिरेट से, कतर से, पेट्रो मोनार्कीज को जो हम कहते हैं उनके साथ संबंध रखना है, तो इसके साथ साथ उनको और भी जो चीज़ें चाहिए वो इसराइल के ज़रिए और उनकी खुफिया एजेंसीज के ज़रिए कर, करवाता था। और ये इसराइल और अमेरिका की जो गहरा संबंध है, तो जिसे कहते हैं कि इसराइल का प्रोटेक्शन अमेरिकन एजेंसी से ज़्यादा मिलता है अमेरिकन कांग्रेस में, ठीक है ना। तो ये जो चीज़ें हैं इसको देखते हुए वो काफ़ी ऐसे चीज़ें उनसे करवाता है और काफ़ी ऐसे एक्सेस टेक्नोलॉजीज़ को देता है जो और किसी को नहीं देता। ये इसराइल और अमेरिका की खास संबंध के वजह से। यहाँ पर जो हुआ है कि इन्होंने सोचा कि ठीक है हम भी इसको इस्तेमाल करें दो तरह। एक तो है कि पैसा मिलेगा कि इनको आर्म्स बेच के, इसराइल का एक बहुत बड़ा जो आमदनी है, इंपोर्ट है हथियारों की है, कहा कि हमारे तो सब खुफिया एजेंसीज दूसरे दुनिया की लोगों को हमें हमारी जान पहचान है, उसके ज़रिए मिलिट्री इंटेलिजेंस हो चाहे लोकल इंटेलिजेंस हो, उसको हम सिविलियन इंस्ट्रूमेंट्स बेचे, इस तरह की चीज़ें बेचे।
वो हथियारों की।
तो पहला शुरुआत हुआ था कैसे आपके टेलीकॉम सिस्टम के अंदर कैसे चीज़ों को आप सक करके इस्तेमाल कर सकते हो, क्योंकि ये एनएसए और इसराइल दोनों ने मिलके किया है। इनका एक सिग्नल इंटेलिजेंस कहते हैं जो यूनिट है इसराइल में, उसका नाम है 8200। तो ये सिग्नल इंटेलिजेंस एनएसए जैसा है। तो ये इनके एक्स ऑफिसर्स कह रहे हैं, एक्स ऑफिसर पता नहीं अभी भी ऑफिसर्स है या नहीं, हो सकता है एनएसओ एक्चुअली उनकी स्टेट ऑर्गेनाइजेशन है, ये तो एक्स ऑफिसर्स है। तो उनकी इनकी वही टेक्नोलॉजी जो अंदर वो इस्तेमाल करते हैं तो वो बाहर आके इस तरह इन कंपनियों में आया इन लोगों के ज़रिए।
तो आपको क्या लगता है कि दोनों में संबंध है, सहमति से एनएसओ ने किया या ये अपने तरफ इंडिपेंडेंटली बढ़ गए आगे?
नहीं, एनएसओ बिना इसराइल सरकार की मदद से यहाँ नहीं पहुँचता, इसमें कोई दो राय नहीं है।
हम्म।
तो इसमें इसराइल
मतलब इजराइल और एनएसओ का संबंध बहुत साफ है आपकी नजर,
बहुत साफ है मेरे ख्याल से। सवाल सिर्फ इतना ही है कि इसके,
लेकिन क्या अमेरिका की सहमति है इसमें?
मैं इस पर बाद में आना चाहता हूँ कि अमेरिका की रोल इस पर भूमिका क्या रहे, क्या रहेगा।
क्योंकि आप एक चीज़ देखिए कि ये चीज़ जो एब्राहम एकॉर्ड्स कहते हैं, जिसके ज़रिए वेस्ट एशिया की जो कुछ मुल्क, अरब मुल्क इसराइल से संबंध बना रहे हैं, उसमें यूनाइटेड अरब एमिरेट्स है, वो बहुत बड़ा ख़रीदार है इस चीज़ की। सऊदी अरेबिया ओपनली तो ज्वाइन नहीं किया अब्राहम एकॉर्ड्स में इसराइल के साथ संबंध नॉर्मलाइज करने में, पर संबंध नॉर्मलाइज कर रहा है, साफ है। ईरान के खिलाफ इसराइल के साथ मिलके कर रहा है और दोनों मिलके कतर के खिलाफ संघर्ष किया था, अब लगता है एक समझौते के स्तर पे है और कतर का फ़ोन नंबर भी यूनाइटेड अरब एमिरेट्स बड़े पैमाने पे टैप किया है, हो सकता है सऊदी अरेबिया ने ये कहा क्या हो। तो इसमें कहते हैं कि एनएसओ को जो ये टूल्स बेचना यहाँ पर इन दो मुल्कों में टूल्स बेचने में उनकी इन संबंधों इसराइल के साथ सुधरने में काफ़ी मददगार रहा। यूनाइटेड अरब एमिरेट्स की इसराइल के साथ पुराने संबंध है, ठीक है, तो आज की बात नहीं है, ओपन है इस चीज़ को, पर सऊदी अरेबिया के इतना नहीं था। तो उनको लगा कि इसराइल के साथ जो सांठगांठ शुरू हुआ है इन दो मुल्कों की, इसके पीछे एनएसओ टूल्स की और इसराइल इंटेलिजेंस की जो मदद रही है इन सब इन सब चीज़ों में, तो इसकी एक हाथ रही है। तो एक अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे इसराइल नेटवर्क
दूसरे ढंग की नेटवर्किंग इसराइल के इर्द गिर्द एनएसओ टूल्स के ज़रिए होती दिख रही है।
ये, और कहना कि आपको हम ये टूल्स दे सकते हैं, आर्म्स नहीं, ड्रोन्स नहीं, हम ये टूल्स भी आपको दे सकते हैं। अब अपनी जनता पर भी निगाह रख सकते हैं, दूसरे देशों पर भी निगाह रख सकते हैं। आपने पूछा अमेरिका का रवैया क्या हो, मेरे ख्याल से अमेरिका का रवैया इसमें कंफर्टेबल नहीं है, क्योंकि पहले सऊदी अरेबिया के कोई भी चीज़ चाहिए होता वो कहाँ जाते, अमेरिका के पास जाते।
सीधे अमेरिका के पास।
अब जो है एक इंडिपेंडेंट खिलाड़ी अगर इंटेलिजेंस टूल्स बेचने का काम करे, इंटेलिजेंस बेचना नहीं, इंटेलिजेंस टूल्स बेचने का काम करे, तो वो कुछ हद तक सेल्फ रिलायंट हो गए।
और अमेरिका की जो पूरी मोनोपोली है वो भी तो ब्रेक हो जाएगी।
तो वो वो समझते हैं कि कोई भी चीज़ इनको खबर लेनी होती हमको पूछना पड़ता, अब खुद ही निकाल रहे हैं इस टूल्स के ज़रिए। तो मेरे ख्याल से जो डिपेंडेंस है, उस डिपेंडेंस के ये इतना इस चला जाना, इसके लिए इतना खुश नहीं होंगे। और कुछ लोगों को कहना है कि पचास हज़ार फ़ोन नंबर्स निकले कैसे, ये तो इसराइल से निकले, ये तो अमेरिका जैसी देश की खुफिया एजेंसीज के ज़रिए निकले। तो ये क्वेश्चन मार्क है, मैं नहीं कहने वाला हूँ कि इस पर कोई इस वक्त हम जान पाएंगे, हो सकता है दस साल पंद्रह साल बाद में इसके खुलासा होगा। बहुत सारे ऐसी चीज़ों हम द, कई दशक के बाद खुलासा हो, हो, हुआ है। जैसे पहले एक था कि अमेरिका सबकी जो कहते हैं साइब, इसका आपका जो कम्युनिकेशन होता है उसको वो एनक्रिप्टेड होता है, वो एनक्रिप्शन तोड़ देता था। बाद में पता चला जिस डब्बा के ज़रिए एनक्रिप्शन होता है स्विट्ज़रलैंड की कंपनी बनाती थी, वो स्विस कंपनी अब सीआईए की थी, ठीक है ना। <laughs> तो ये सब खबर सालों लग जाता है, दशकों लग जाता है पता होने में।
एक आखिरी चीज़, दुनिया के लिए ये जो खुलासा भी सामने आया है, ये कितना बड़ा आपको लगता है कि खतरा, चुनौती है जब इस बड़े पैमाने पर चीज़ें हो रही हैं? वो ये जो पैमाना हमारे सामने है ये भी कितना मतलब टिप ऑफ आइसबर्ग है, छोटा सा चीज़ हमारे सामने आया है ये जो पचास हज़ार नंबर हैं, क्योंकि ये तो दो कंपनी, दो जो संस्थाएं हैं उन्होंने मिलके हमारे सामने रखा है। तो जिस तरह से स्नोडन ने भी कहा कि ये रोकना ज़रूरी है, लेकिन कैसे, घंटी कौन मानेगा?
देखिए, ये रोकना आप और हम दोनों मिलकर तो कर नहीं सकते, इसके लिए आम जनता की राय चाहिए इसके पक्ष में। और मैं समझता हूँ प्रॉब्लम ये नहीं है ये टूल्स सिविलियन सेक्टर में बिक्री की जाए या नहीं, जो स्नोडन कह रहे हैं कि इसको सिविलियन सेक्टर में इसकी इस्तेमाल नहीं होनी चाहिए। मेरे ख्याल से हमें ये शुरू करना पड़ेगा, ये टूल्स होने ही नहीं चाहिए। आप कह सकते हैं एक ऐसे हो सकता है, देखिए साइबर वेपन्स है, ये साइबर टूल्स नहीं है, साइबर वेपन्स है। आपका फ़ोन इन्फेक्ट करना वेपन है, तो इसको मैलवेयर सिर्फ वायरस कह के इसको हम अहमियत नहीं दे रहे हैं। हमें ऐसे एग्रीमेंट चाहिए जैसे आपकी केमिकल वेपन्स पे है, बायोलॉजिकल वेपन्स पे है, ताकि नेशन स्टेट जब आ जाता है इस तरह के टूल्स बनाने में तब खतरा पैदा होता है। पांच क्रिमिनल्स कोने में बैठ के कुछ बनाएगा ये खतरनाक नहीं होता, पर जब नेशन स्टेट होता, हज़ारों लोग ऐसे टूल्स बनाते हैं, सौ लोग ऐसे टूल्स बनाते हैं, वो अलग किस्म के वेपन इसका इम्पैक्ट है। तो इसको रोकना ज़रूरी है और इसके लिए एक no cyber weapon, cyber space को साइबर वेपन से मुक्त रखा जाए। इसकी जब तक नहीं ये नहीं होगा, आ, समझ नहीं आएगा, तब तक हमारी हर इंफ्रास्ट्रक्चर इस वक्त साइबर इंफ्रास्ट्रक्चर है। हर इंफ्रास्ट्रक्चर, बिजली की कहे, पानी की कहे, टेलीकॉम की कहे, तो ये सब चीज़, रेल की कहे, कम्युनिकेशन, कोई भी, तो ये खतरा हमारे लिए, दुनिया के लिए सिविलाइजेशनल चैलेंज है। तो मैं समझता हूँ अगर ये हम नहीं करेंगे तो हमारा हर साइबर इंफ्रास्ट्रक्चर पे प्रश्न चिन्ह होगा, खतरा होगा और अटैक वेक्टर हर सेलफोन हो सकता है। तो ये समझिए खतरा यहाँ पर
कि हर जगह, हर हर जगह पहुंचा जा सकता है और ये हमला, हमले के निशाने पे कोई भी हो सकता है,
कोई भी हो सकता है और इंस्ट्रूमेंट सबके पॉकेट में है।
बहुत बहुत शुक्रिया। और मुझे लगता है कि इस समय सब तरफ से मांग यही होनी चाहिए, या कम से कम जहां पैंतालीस पचास देश जिनके नंबर गए हैं, कि ये जो साइबर वेपन्स के तौर पर ये सारा इस्तेमाल हो रहा है इस पर रोक लगे और अकाउंटेबिलिटी भी तय हो। कम से कम जिन देशों के जो सरकारें गई थी इसका इस्तेमाल करने के लिए, वो कम से कम अकाउंटेबल बनाई जाएं। तभी, अगर जब तक वो अकाउंटेबल नहीं होंगी तब तक इसके खिलाफ कोई मोर्चेबंदी भी नहीं हो पाएगी। लेकिन बहुत बड़ा ख़तरा इस तरह के साइबर वेपन्स हैं। शुक्रिया।